दोस्तों बहुत ही बहुत जादा मन्हुज खबर आई हैं लटाजी को लिखर रेता झी हमारे बीच में नहीं है यह सुनकर कोई भी कलाकार क्या कहेगा कलाकार क्यों हम हर आम और खास आदमी की जंदेगी में लता जी बहुत बड़ा बहुत रिस्पेक्टेट मुकाम रखती है मैं थी तो कभी नहीं कमगाउन के लिए वो थी नहीं, वो है वो हमें चे रहेगी चाहे माँ और बेटे के लिए गाना गाना हो, चाहे प्रेमिका के लिए, चाहे परिवार के लिए, चाहे किसी भी भजन, किरतन, कोई भी इमोशन का गाना जो है, उन्होंने गाया है, और यही वज़े है कि हम दुख और सुख में हमेशा उनका गाना सुनते हैं और अपने आज लता जी के बारे में ये नियू सुनकर यकिन नहीं हो रहा कि हमारी दीदी, मा सरस्वती, धर्ती की मा सरस्वती जिने कहा जाता है, कली सरस्वती पूजा थी, और आज ये मा सरस्वती, धर्ती की मा सरस्वती उस मा सरस्वती की गोद में चलीगी, लता दी, स्वर कोकिला, क्या-क्या सारे तमगे सारे रिकॉर्ड सारे अवार्ड सारे रिवार्ड से उपर हमारी लता दी दी धर्ती पर रहने वाली आसमा आसमा थी वो चली गई लता दी दी मैं सुनकर यह मैं समझने नहीं पा रहा हूं कि क्या लोगों पर क्या बित रहे होगी हम सब पर क्या क्या कि म्यूजिक संगीत जो है वो संगीत की मां कह सकते हैं संगीत की बेटी कह सकते हैं संगित का परिवार जो है वो कहीं न कहीं है अनात हो गया है हर घर में उनकी उपस्तिती जाने हैं जाने में हमेशा रही है सबका एक परसनल खुद का लॉस लता जी का जाना जो है वो मैं समझता हूँ कि लता दीदी के जाना जो है हम जैसे छोटे कलाका तो वस यही कह सकते हैं कि लता दीदी एक दोबारा पर पे पैर जोने का सौभागे प्राप्त हुआ